हेलो दोस्तों गुड मॉरिंग आज के व्लोग में मैं आपको दिखूंगा बहुत सारे डोग बहुत सारे अपने फीमेल डोग जो वरकिंग लाइन से ब्लोग कर रहे हैं लेबराडोर है जर्मन सेपर्ड है बेल्जिम है यह डच है बीगल है तो ऐसी काफी एक्टिविटी मै आज के ब्लोग में दिखूंगा अभी देखो मैं सबसे पहले आपको ले जाता हूं अपने यह वारे जोइंट के पास जिसमें रोजी खटी है जिसकी एज है साथ साल फिटनस पर कोई आच नहीं अभी तक इसने दो लिटर दिये है तो जो इसने प्रोड्यूस किया है वह क पर दोनों फीमेल अभी हीट में चल रहे है तो इसलिए दोनों एक दूसरे सालग एक तरिया की अक्टिवीटी कर रहे है और यह आगी अभी जोला यह भी घूमते रहती है यह जो सर्फेस है अंडर कंस्ट्रक्शन है तो पार्क का वह चल रहा है सारक शारा एक्टिविटी तो आप देखते रही है और चिल करते रही है एक एक खड़े होने तो मैं आपको दूसरे डोग दिखाता हूँ यह अभी हमारे पास चैरी जा रही है उनके पास से और फिर यह देखो एक्टिविटी लेवल उदर बीगल जर्मन सैफर्ड के साथ खेलते हुए और डच भी उस पर यह निकल जाते हैं सारे तो आप देखो कि एक्टिविटी लेवल अर्ली मॉर्निंग का यह टाइम है जिसमें चार बज़े के बाद का काम सुरू हुआ है तो हर कोई अपना पूरा प्रोपर सिस्टमेटिक चिल करने में लगा हुआ है कुछ ठगी है कुछ बैठी है तो अब लोग ऐसी बनते रहेगे मेरे मैं आप लोगों से मिलता रहूंगा दिखाता रहूंगा आपको क्या है क्या नी तो यह अंडर कंस्ट्रक्शन साइट को भी पूरा होने में लग बग हमारे 5-6 महीने लग जाएगे जो जो चीजे मैंने इसमें सोची हुई है वो साथी कि दिखाने में तो आप देखो कि अगया है कि सोफ्ट मिट्टी बिल्कुल नीचे की डालके यह प्लेट्फॉम बना आए चारो तरफ जिससे की डोग रन कर सके चारो तरफ और बीच में हम लोग पार्किंग एरिया छोड़ने की सोच रहे हैं तो यह विलोग इसी टाइप से है आपको जो बैटर लगए आप भी सजेस्ट कर सकते हो तो यह चैनल ऐसा है कि इस पर किसी भी कमेंट पर कोई हम लोग को दिक्कत नहीं है तो जो सजेशन अगर कोई दे पाएगा तो जाद से जाद हम लोग को फीड़बेक मिल पाएगा और हर एक चीज हम लोग अपने कैनल में अपने डोग में इंप्लिमेंट कर पाऊगे तो अभी जैसा भी आप लोग को सेट अप लग है अभी मैं आपको दूसरे एक डोग से मिलवाता हूँ मिलो यह जर्मन से फड़ है इसकी ड्राइव बहुत अच्छी है जो यह कर बाइट और ग्रिप्स पर आती है न तो इसका बहुत यह अच्छा सेट अप है और डोग का मतलब यह नहीं है हमारे इसमें व्लोग में जो मैं आपको बता हूँ कि सिर्फ वो बाइट करे है वो सिक्योटी सिक्योटी में लगा रहे है कुछ चिल न गरे तो हम लोग अल्टरनेट ऑप्षन लगाते है कि डोग चिल भी करेगा डोग जो फैमिली में भी रहेगा डोग प्रोपर बाइट भी करेगा ओर देखा पैक के अंदर आउटसाइडर डोग आगे थे वो दिखा तो सारे के सारे लोगों हुने पूरा अपने आपको चार्ज कर लिया तो एक कॉमबो पैक है अगर हम लोग को इसमें नई एंट्री करनी है तो उसको एंट्रि करने के लिए हम लोग को अपने स्लो प्रोसिजर से आना पड़ेगा इलाइन को एक एक को एक दूसरे मिलवाना पड़ेगा है यह हमारी जैशू जो मीलो है उसकी मदर है जिसने अभी तक एक ही लिटर दिया है और एक ही लिटर में इसने काफी अच्छे बच्चे द और बाकी एरी दोसी इनका नाम मैं है तो ब्लोग में जो वह चीजी है आउसाइडर पैक की वेज़े थे सब लोग चार्ज है ब्यूटिफुल क्या कर रहे हो यह फर्स्ट जन्रेशन है यह थर्ड जन्रेशन है यह इसी कई ब्लड है रोज दीगा तो आप इन्हें दोनों में कंपेर कर पाओगे किस तरिया से बच्चे आ रहे हैं निकल के तो यह हमारा प्रेटिंग इस्टोक है जो हम दिखा रहे हैं और लावा अभी चिल करने में लगी बढ़ी है काफे टाइम हो गया हैं लोग आज के व्लोग में मैंने सिर्फ आपको इतना ही दिखाया लंबा ब्लोग करने से अभी मैं नहीं चाहता कि मैं ज़्यादे बड़ बड़े ब्लोग करूं उसमें क्या होगा आपको प्रोपर टाइम देना पड़ेगा देखना पड़ेगा सुनना पड़ेगा जो हम लोग डिस्कुशन करते हैं यह एक एज पोड्कास्टी समझ के चलो आप जिसमें मैं अभी अपने सारे डोग आपसे मिलवाता जा रहा हू हो डे बड़े और फिर हम लोग एक एक डोग पर बात करना शुरू करें तो हमारी जंदर यह चलती रहेगी जिसमें डोग भी खुश रहेगे और हम लोग भी खुश रहेगे यह देखो पैक आ गया उपर अभी लोगों को यहां पर मिलने वाला है बंदर बंदर को देखके पैक पूरा एक्टिवेट है तो चलो दोस्तों हम फिर से मिलते हैं नेक्स ब्लोग में ओके बाई थैंक यू